तो hello and welcome दोस्तों मेरा ना मैं हर्स और आपका बहुत बहुत सा अगात है हमारी यूटूब चैनल पर तो friends आज के इस वीडियो अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ Google Adsense कुछ जानकारी important जानकारी दिना चाहता हूँ क्योंकि मेरे साथ भी यह हो चुकी है और मैं नहीं चाहता हूँ कि आप लोग के साथ यह problem हो और आप लोग को समझने में थोड़ा भी कुछ problem हो तो friends आज के इस वीडियो को अंदर मैं आप लोगों को Google Adsense जिससे की earning होती है उनके पीन verification या फिर कोई भी government identity proof verification का और एक आपको बहुत ही महतपूर्ण जानकारी देने बाला हूँ सबसे पहले बता दू फ्रेंड्स की Google Adsense आप लोग यूज करते हैं Google Adsense अगर आपका इनेबल है या फिर जिनका इनेबल होने वाला है उनको भी यह जानकारी देखना चाहिए क्योंकि वहाँ यहाँ पर मैं सम इन्पॉर्टेंट जानकरी बता हूँ आपको सबसे पहले बात गूगल Adsense के Home Page में आपको 10 टोलर या 10 टोलर से अवरेज या 10 टोलर से उपर आपको हो जाए यानि की 20 टोलर 30 टोलर या 11 बारत कुछ भी हो जाए यानि की 10 टोलर से जब भी उपर हो जाए तब यहाँ पर पीन वरिफिकेशन के लिए बुला जाएगा अब यहाँ पर पीन यह होता है पीन वरिफिकेशन में आप कोई भी पहले तो पीन वरिफिकेशन ऐसे हो जाता था जब आपका 10 टोलर हो जाती थी तो आपका पीन आपके घर पर सेंड किया जाता था आपके Home Address पर जो आप पर बहुत तो यह एकद़ मातपूर जान कर रही है पूरा ध्यान से स YouTube पर सर्च किया पूरा इस चीज को सुनने के लिए मतलब देखने के लिए समझने के लिए लेकिन पूरा YouTube पर नहीं मिला मुझे इस टैप का वीडियो अब यहां पर बात यह है आपका अभी जो चल रही है यानि कि आपका जब भी 10 टोलर हो जाती है अगर आपका नाम पर है आप 18 प्लस एज के हो तो आप डाल सकते हो अगर आप नहीं हो तो अपने परेंस का जिसके नाम पर बनाए हो या एड्रेस जो भी है जिसके नाम पर अपका होना चीए वह गोवर्मेंट आइडेटीप प्रूफ वह आप डाल के पहले वेरिफाय कर लि सबसे पहले जैसे आप या पेडा कर शुक् вр preserv सकते हो मैं आप सिदह पर चैक्प करेंगे य भी चैक्टाय सुड़ेगा आपके लिएक आपको बहुत कुछ करेगा लेकिन वें आपको एक वेरिफिकेजन हो रहाएं पर या पर चियों hold और please verify your identity proof ठीक है तो identity proof आपको आपके government ID identity proof कुछ भी आप डाल सकते हैं जैसे कि मैं आपको बता दूँ अधार card, bank card, driving license, passport या कुछ भी आप डाल सकते हैं ठीक है और एक चीज़ सबसे एक मौका देगा यहाँ पर change करने के लिए आप नीचे अगर address में कुछ गलती या नाम में कुछ गलती कर लख रख रख है पहले से अगर कुछ mistake कर कोई अभी वह डिया कुछ भी नाम में तो आप नीचे एक बार उसको सही कर सकते हैं आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं आप मैंने आपको बता दिया नीचे एक pencil का बटने वहाँ पर आप सिर्फ सही कर सकते हैं एक बार क्योंकि आपका इस सबसे खास बात यह है आपका जो आ नहीं होगा suspension यानि कि suspend भी कर दिया जा सकता है अगर कुछ भी गलत हुआ तो इसको बढ़ियां से आप समझ लिजेगा देन उसके बाद फ्रेंट्स आपको उपर में एक अप्लोड का उप्सेन मिलेगा वहाँ पर आपको आपको आपने जो भी आइडिटीप आप देना चाहत दोस्ति और दूसरा बाद फ्रेंड्स कि आप उस फोटो को क्लीन खिचियेगा और अपना फ्लस और रिएम हो सकता है या और यहां पर मौका आपको फ्रेंड कुछ लिमिटेड ही तो इसलिए आप यहां पर थ्वहां पर ध्यान दियागा और बढ़ियां से फिल्प कीजए जैसे कि कई पिच्टर एडिटर यूँ आप दोनों फोटो को एक साथ जुएट करके रखेगा एक ही फोटो में दोनों का आ विछे का लिए है sit then उसके बाद आपको वो upload कर देना है जिसमें कि आपका नाम एड्रेस और सब कुछ उसमें साब साब दिखता रहा है और उसा फोटो रहना चाहिए ठीक है डैन उसके बाद आपको upload पे क्लिक करना और अपना ग्लेडी से upload कर लेना देन अपलोड करने के बाद नीचे आपको एड्रेस एक बार जो आपको बताया कि वह सब्सक्राइब करने के बाद आपको पता चलेगा आपके इमेल पर कि आपका वेरिफिकेशन हुआ है कि नहीं हुआ है वह आपको आपके इमेल पर पता चल जाएगा और आपको पता दूंट कि आपको जब बीद आपका डाश गोल रहती है तो आपके इमेल पर कि आपका तफिकया है मतलब बढ़े आपका जो भी यह वोटर आईडी जो भी है गौर्मेंट आइडियो आपको भी आपको वहां पे मांगा जाता है जो भी आप जाले हैं वह वेरिफिएशन होने के बाद आपका फील भेजा जाता है तो यहां पर अब जो है फेरेंट्स दोनों पीन और अधारकार दोन कर लिजे साथ में नोडिफिकेशन वेल को भी टैब नौन कर लिजे ताकि हमारा लेटिस वीडियो आपको इसी तरह कि सबसे पहले मिलते रहेगा तो मिलते हैं नहीं वीडियो में नए टेक्नोलोजी टॉपिक के साथ तब तक के लिए गुडबार वन्दे मात्रम